महापुरुषों प्यार से कहिए धन निरंकार जी। शहंशाह बाबा AVTAAR SINGH JI महाराज के मुखारबिंद से समय समय पर निकले अनमोल वचन जो अवतार उपदेश नामक पुस्तक से लिया गया है, आपके श्री चरणों में समर्पित इस याचना कामना प्रार्थना के साथ कि हे सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज, ऐसी कृपा ऐसी दया करो कि हम सब भी आपके इन वचनों को सुन करके अपने जीवन में ढाल करके अपना जीवन भी जिस तरीके से शहंशाह जी चाहते थे बना पाएं। रविवार 22 जून उन्नीस सौ अट्ठावन। अपने सेवक की आपे राखे, आपे नाम जपावे। जह जह काज किरत सेवक की, तहा तहा उठ धावे। सेवक कौ निकटी होई दिखावे। जो जो कहे ठाकुर पही सेवकु, तत्काल होई आवे। तिसु सेवक कै हउ बलिहारी, जो अपने प्रभ भावे। तिस की सोय सुनी मनुहरिया, तिसु नानक परसण आवे। आदि ग्रंथ 403। शहंशाह जी ने फरमाया, साध संगत जी धन निरंकार जी। साध संगत वचन आया है, अपने सेवक की आपे राखे, आपे नाम जपावे। साध संगत जी, जिनका यह कथन है कि उनकी रक्षा हुई है, जिस प्रकार अभी आपको माई जी माता ज्ञान कौर जी, जिन्होंने अपने जीवन में हुए कौतुक का आज संगत में वर्णन किया है, ने वचन सुनाए तथा सब बातें अपने साथ घटा कर बताई हैं। ये ईश्वर भक्तों के वचन हैं तथा वास्तव में ही सच्चा पातशाह अपने सेवकों की पैज रखता है। हरि जुग जुग भगत उपाइया, पैज रखदा आइया राम राजे। अर्थात ये अपने भक्तों तथा सेवकों की रक्षा करता है, स्वयं ही अपना नाम बताता है कि यह ईश्वर है तथा इसके साथ जुड़ो। नाम की लगता कराने का काम यह आप ही करता है तथा जो काम यह करता है उसी को ईश्वर कहते हैं। यह इंसान सांसारिक इंसान नहीं होता। जितने भी ऐसे इंसान संसार में आए वे इंसान नहीं बल्कि ईश्वर भक्त होते हैं। उनमें और ईश्वर में कोई भेद नहीं होता। जह जह काज किरत सेवक की, तहा तहा उठ धावे। जहाँ जहाँ भी अपने सेवकों का कार्य होता है वहाँ वहाँ आप चल कर जाता है। साध संगत, यह इसी प्रकार का खेल है जो अपने सतगुरु के समय से ही देखता आया हूँ। ये सेक्रेटरी साहब श्री राम शरण दास जी यों जोग ध्यान सिंह जी, जिनकी माता जी गुजर गई हैं, जिस कारण आज हम सब एकत्र हुए हैं, ये जब अपने सतगुरु के सेवक बने, इनके सब कार्यों में सतगुरु स्वयं जाते रहे। विवाह इत्यादि तथा और जितने भी कार्य हुए, शहंशाह स्वयं गए तथा बाद में यह काम मुझे सौंप गए। यहाँ वचन आया है कि जहाँ जहाँ भी सेवक का कोई कार्य होता है, या निराकार सगुण स्वरूप धारण करके पूर्ण करता आया है और शुरू से लेकर अंत तक भक्त का जो जो कोई छोटा या बड़ा कार्य आया, वहाँ स्वयं पहुँचता है। सेवक कौ निकटी हो ये दिखावे। साध संगत या सच्चा पातशाह अपने को निकट होकर दिखा देता है कि मैं साथ हूँ। दोनों रूपों में निराकार करके भी साथ है तथा साकार करके भी साथ है। साकार रूप धार कर भी भक्तों की सहायता करके दिखा देता है। जो जो कहे ठाकुर पही, सेवक तत्काल होई आवे। जो जो बात भी सेवक अपने ठाकुर से कहता है, वह जल्दी ही भाव उसी वक्त हो जाती है। पर सेवक सच्चा हो, सेवक फरेबी ना हो, सेवक अंदर बाहर से एक जैसा होना चाहिए। या नहीं कि सेवक अंदर से कुछ और हो तथा बाहर से कुछ और हो, क्योंकि यहाँ उन लोगों का ज़िक्र है, दिलहु मोहब्बत जिन से सचिया। दिल से जिनको गुरु पर भरोसा है, गुरु पर एतबार है, सच्चा पातशाह उनके कार्य करता है। इसीलिए जो जो काम अपने ठाकुर को सेवक कहता है, वह तत्काल कर देता है। मैं तो उस सेवक के बलिहार जाता हूँ। वाकई साध संगत, जिस प्रकार यह भी पूरी साहब ने छोटी बच्ची के गीत बोलने पर कहा कि ऐसे संतों के बच्चों की धूली होना चाहिए। तिस सेवक के हऊ बलिहारी जो अपने प्रभ भावे। यहाँ भी यही बात कही गई है कि मैं बलिहार जाऊँ किन गुरसिखों पर जो अपने प्रभु भाते हैं, जो अपने सतगुरु को अच्छे लगते हैं लगते हैं तथा जिनको सतगुरु अच्छा लगता है, तिसकी सोय सुनी मनु हरिया। साध संगत कहते हैं कि ऐसे गुरसिखों की शोभा सुनकर मेरा हृदय प्रसन्न हो जाता है। वाकई साध संगत जब किसी गुरसिख का नाम कानों में पड़ता है, गुरमुखों के मन हरे हो जाते हैं कि अमुक गुरमुख ने आना है। वहाँ अनेक संतों के दर्शन होंगे। एक एक महापुरुष तथा महापुरुषों के बच्चों के नाम सुनकर मन हरा हो जाता है। तिसु नानक परसण आवे। साध संगत यहाँ नानक ही अपने आप को कहा है। लिखने वाला कहता है कि जो ऐसे गुरु का सेवक है, गुरु का सिख है, मैं उसके चरणों की धूली हूँ, उसके चरण स्पर्श करने के लिए जाता हूँ। ये सब बातें सारे वेद ग्रंथ शास्त्रों, पुराण, कुरान तथा इंजील में लिखी हैं।
अतः साध संगत हमने इस तरह का बनना है। केवल विचारें ही नहीं करनी, केवल विचारों की बात नहीं, अमली जीवन बनाना है, असली जीवन बनाना है। जो जो इनमें लिखा है उन पर चलना है। हमने स्वयं एक दूसरे के चरणों पर गिरना है तथा एक दूसरे से प्यार करना है। अपने ईश्वर निरंकार को अंग जानकर याद करना है। कल ही साध संगत एक आदमी मेरे पास आया, पढ़ा लिखा बड़ा लायक था तथा अच्छी पोजीशन वाला था। उससे वचन चले। पहले तो लोगों की बात करता रहा, बाद में अपने बारे में कहने लगा कि मुझे भी एक बार परमात्मा के दर्शन हुए हैं। पूछने पर बताया कि जो बम्बार जहाज़ होता है, उस पर एक बार विलायत से आना पड़ा। वह जहाज़ बहुत बुलंदी पर उड़ता है। जब वह बहुत ऊँचा उड़ा तो हमें कुछ भी नज़र नहीं आता था। उसमें दो आदमी और थे। एक आदमी उस समय कहने लगा कि मुझे बहुत भय लगा, मेरी चेतना लुप्त हो गई तथा मेरा ध्यान प्रभु की ओर गया कि हे प्रभु निराकार, हे परमात्मा, यहाँ अब मेरा कोई भी नहीं, तू ही तू है। उसे तो भय लगा तथा भय बस ईश्वर को याद किया था। अतः साध संगत उसने सारी बात कही तथा कहा कि मुझे परमात्मा के दर्शन हो गए। मैंने पूछा, दर्शन किस प्रकार हुए? अब ईश्वर कहीं चला गया है जिसके दर्शन हुए? वह तो अब भी तुम्हारे साथ है। परंतु वह सज्जन कहने लगा, नहीं, वह उस समय याद आया तथा उसी वक्त दर्शन हुए, अब तो नहीं होते। मैंने उससे कहा कि बात यह है कि ऐसे तो तुम्हें इससे पहले भी दर्शन हुए, परंतु वह भूल गए हैं। कहने लगा कि किस समय? मैंने उत्तर दिया, जब माता के गर्भ में था, तुम्हारा सिर नीचे और पैर ऊपर थे, वहाँ को ना कोई संगी था, ना कोई साथी, वहाँ घनघोर अंधेरा था, वहाँ ना सूरज था, ना चाँद तारे, ना धरती, ना पानी, ना आग, ये ना माँ बाप, ना भाई बहन, ना चाचा ताऊ, ना ये जाति मजहब, ना ग्रंथ, ना पंथ। वहाँ बुरी तरह तेरा अभिमान टूटा हुआ था, वहाँ भी तू पल पल ईश्वर की याद करता था तथा कहता था कि हे प्रभु, हे निरंकार, मैं बहुत तंग हूँ, मुझे निकाल। वहाँ तेरा साथी केवल एक निराकार था और कोई भी नहीं था। तू इसी को याद करता था। वह समय थोड़ा सा तुझे निराकार ने दिया, जिससे तुझे भय लगा तथा कोई नजर नहीं आया। तूने निरंकार से कहा कि हे प्रभु, मुझे बचा। अतः साध संगत जब ये प्रमाण सीधे उस पर हटाए तो कहने लगा कि बस महाराज तोबा, मैं ये वचन अब फिर नहीं कहूँगा। यह बात जो आपने कही है मुझे ठीक समझ आ गई। हालाँकि उसने ज्ञान नहीं लिया। अतः साध संगत यह ठीक ही कहा है, बिचहु गर्भे निकल आइया, खसम विसार दुनी चित लाइया। इस इंसान ने गर्भ से निकलकर अपने मालिक को भुला दिया है। दुनिया में जो कुछ इन आँखों से नजर आता है उस सब में खो गया है। यह सब वस्तुएँ यहाँ की यहाँ ही रह जाएँगी तथा साथ जाने वाली वस्तु केवल एक निराकार प्रभु अकाल पुरख ही है।
जिसके सहारे हम जीते हैं। गर्भ में भी हम इसके सहारे रहे थे, यहाँ बाहर भी इसका सहारा है। केवल इसी को जानना है। जिसने नहीं जाना वह अब जान ले। यह आपकी स्वयं सुखी होने की तथा लाभ पहुँचाने की बात है। इससे किसी और को फायदा नहीं पहुंचेगा। आपकी आत्मा प्रसन्न होगी, आपकी आत्मा परमात्मा से जुड़ गई। आप ये अपने मुख से कहेंगी कि मुझे शांति मिल गई है, मुझे आनंद आ गया है तथा मैं सुखी हो गया हूँ। वाकई ही साध संगत जो सुखी हुआ है तिसकी सोय सुनी मन कि ऐसे महापुरुषों की शोभा जब मैंने सुनी तो मेरा मन प्रसन्न हो गया। तथा तिसु नानक परसण यावे, मैं उसके चरण स्पर्श करने के लिए आया हूँ। साध संगत, हमने भी एक दूसरे के चरण ही स्पर्श करने हैं, इन्हीं संतों महापुरुषों के चरण स्पर्श करने हैं, इससे ऊपर और कुछ भी नहीं। सारे ग्रंथों तथा वाणियों में यही लिखा है। सात संगत जी, धन निरंकार जी। बुधवार तेईस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन। तुम दाते ठाकुर प्रतिपालक नायक खसम हमारे, निमख निमख तुम ही प्रतिपालहु, हम बारिक तुम्हरे धारे। जिहवा एक कवन गुण कहिए, बेसुमार बेअंत सुआमी, तेरो अंत न किन्हीं लहिए। कोटि पराध हमारे खंडहु, अनिक विधि समझावहु। हम अज्ञान अलप मति थोरी, तुम आपन बिरद रखावहु। तुम्हारी शरण तुम्हारी आशा, तुम ही सजन सुहेले। राखहु राखन हार दयाला, नानक घर के गोले। आदि ग्रंथ छः सौ चौहत्तर। हुजूर ने फरमाया, साध संगत जी, धै निरंकार जी, तुम दाते ठाकुर प्रतिपालक, नाई के खसम है हमारे। साध संगत जी, इसका भाव केवल इसके भेद को जानने वाले ही समझ सकते हैं। संसार तो ब्रह्म ज्ञानियों के विचारों को केवल पढ़ता ही है, परंतु निरंकार अकाल पुरुष को पहुँचे हुए सज्जन तथा इसको जानने वाले महापुरुष ही केवल इन अनमोल शब्दों के भाव जानते हैं। आज संसार में जितने भी गुरु, पीर, औलिया इत्यादि बने हुए हैं, वे सर्वव्यापक निरंकार को प्राप्त करने का एक ही ढंग बताते हैं कि वेद ग्रंथों को खूब पढ़ा जाए तथा उनका गायन किया जाए, क्योंकि वे स्वयं भी इस गुप्त भेद को नहीं जानते। इस शब्द में एक भक्त पूरे सतगुरु के चरणों में आकर सर्वव्यापी प्रभु के दर्शन करके विनती करता है कि हे शहंशाह, तू दाता है, सबका पालन करता है, संसार में एक तू ही मेरा मालिक है। निमख निमख तुम ही प्रतिपालहु, हम बारिक तुम्हरे धारे। साध संगत एक ज्ञानवान की नज़र सतगुरु को पहचान सकती है। सतगुर नो सब को वेखदा, जेता जगत संसार, डिठे मुकति ना होवई, जिचरू शब्द न करे विचार। यहाँ भी गुरसिख अपने सतगुरु को कह रहा है कि हे शहंशाह, मैं तेरा ही एक छोटा सा बालक हूँ तथा क्षण क्षण तू ही मेरी रक्षा करता है। यह बात है भी ठीक, जिस प्रकार माता को अपने बच्चे प्यारे होते हैं, उसी प्रकार परमात्मा को भी अपने भक्त प्यारे होते हैं। जिहवा एक कमन गुण कहिए। प्रेमी भक्त अपने सतगुरु के चरणों में विनय करता हुआ कहता है कि हे दया के सागर सतगुरु, मेरी छोटी सी जिहवा है और इस छोटी सी ज़ुबान में आपके बड़े बड़े गुण कहने का सामर्थ्य नहीं है। मैं जैसे ही तेरी बड़ाई करना शुरू करता हूँ, मेरी जीभ ही अपना छोटापन अनुभव करती है। सात समंदर मस करहूँ, कलम करऊँ बन राय, वसुधा कागद जी करहूँ, हरि जसु लिखन न जाए। वास्तव में सच भी यह है कि निरंकार सृजनहार की उपमा केवल कठिन ही नहीं, बल्कि असंभव भी है। बेसुमार बेअंत स्वामी, तेरो अंत न किन्हीं लहाइए। सारी सृष्टि का स्वामी ईश्वर है जो बेसुमार है, बेअंत है, अगम है, भला इसकी उपमा किस प्रकार की जा सकती है। कोटि पराधि हमारे खंडहु, अनिक विधि समझावो। संसार में केवल एक पूर्ण सतगुरु ही सभी अपराधों को माफ कर सकता है तथा ब्रह्म का ज्ञान करवा सकता है, क्योंकि इसका विरद ही यही है। जो शरणी आवे तिस कंठ लावे, यह बिरद स्वामी सदा। जिस प्रकार गंदे से गंदा जल भी गंगा तक पहुँच कर कहता है कि हे गंगा माता, मैं तेरी शरण आया हूँ, मुझे भी अपने में मिलाकर अपने जैसा कर ले। और ज्यों ही गंदा जल गंगा में गिरता है, गंगा का ही रूप हो जाता है। ठीक इसी प्रकार ही कैसा भी कोई कुकर्मी जीव सतगुरु की शरण आकर इस सर्वशक्तिमान अकाल पुरख निराकार को जान लेता है, उसके सारे अपराध ज्ञान रूपी अग्नि में जलकर नाश हो जाते हैं और उसकी अज्ञानता का नाश हो जाता है। ज्ञानु अंजन गुरु दिया, अज्ञानु अंधेर विनाश, हरि कृपा ते संत भेटिया, नानक मन परगास। सतगुरु ही मन के अंधेरे को ज्ञान रूपी प्रकाश से काट देता है। हम अज्ञान अलप मत थोरी, तुम यापन बिरद रखावो। संत जन यहाँ भी यही कहता है कि हे मेरे सतगुर, तेरी शरण में आने से पहले मैं अज्ञानता के कुएं में डूबा हुआ था। मैं कर्म, धर्म, पूजा पाठ, नेम, जप, तप तथा तीर्थ स्नान आदि में ही उलझा हुआ था तथा इनको ही ऊंची पदवी देता था। कर्म धर्म पाखंड जो दीसहि, तिन जम जागाती लूटे। परंतु आपकी शरण आकर इस बात की समझ आ गई है कि जितने भी क्रियाक्रम हैं, वे सब झूठे और पाखंड हैं, उनसे छुटकारा नहीं मिल सकता। जो जो कर्म किए लालच लग, तिह तिह आप बधाइयो। आज के संसार की हालत का वर्णन नहीं किया जा सकता है कि लोग किस प्रकार पत्थरों आदि की पूजा करके अपने जन्म को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि असंभव है। संसार में जितने भी ब्रह्म ज्ञानी हुए हैं, उन्होंने यही कहा है, साध के सग नहीं कछु घाल, दर्शन भेटत होत निहाल, और साध के संग बुझे प्रभु नेरा, साध संग सब होत निबेरा। साधु की संगत में किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती। प्रभु की प्राप्ति के जिस महान कार्य के लिए यह जीव चिरकाल से भटक भटक कर हार चुका था, परंतु साध संगत में जाते ही उसी समय परमात्मा को जान लेता है। गुरु मिलिए हरि मेला होई। गुरु मिलने पर ही हरि मिल जाता है तथा मुक्ति प्राप्त हो जाती है। न कि झूठी वस्तुओं को पूजने से ईश्वर की प्राप्ति होती है। ज्ञानवान अपने सतगुरु के चरणों में कहता है कि हे दाता, मुझे अपराधी को भी आपने गोद में ले लिया है। इस निराकार का ज्ञान देकर मेरे सूखे हुए वीरान जीवन में बहार भर दी है। हालाँकि मैं छोटी सी बुद्धि वाला ज्ञानी था। साध संगत जी, इस प्रेम के मार्ग में केवल आप जैसे प्रेमी ही चल सकते हैं, क्योंकि वे इलाही भेद को जानने वाले होते हैं तथा अपने आप को हर समय संत जनों के सामने कुछ भी नहीं समझते, सदा दास ही बने रहते हैं। तुम्हारी शरण तुम्हारी आशा, तुम ही सजन सुहेले। जगत में हर व्यक्ति को अपने संबंधियों से आशा होती है, किसी को अपनी ताकत का मान होता है, किसी को धन का सहारा, परंतु भक्त को एक सतगुरु के चरणों का ही सहारा होता है। वास्तव में सतगुरु के चरण भाग्यशाली पुरुषों को ही नसीब होते हैं। माई चरण गुरु मीठे, बड़े भाग्य देवे परमेश्वर, कोटि फला दर्शन गुरु ढीठे। संत जनों का मित्र केवल ईश्वर ही होता है तथा इनको अपने स्वामी की चरण धूलि का मान होता है। साध संगत जी, जिन्होंने भी सतगुरु की दयालुता पर मान किया तथा सतगुरु के हुक्म के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत किया, सतगुरु के दरबार में ऐसे सेवकों के ही मुख उज्जवल होते हैं। भीलनी जो बेर आदि खाकर ही अपने भगवान राम की याद में ही रहती थी, समय आने पर सतगुरु ने उसे प्रकट किया। निर्धनता में रहकर रूखी सूखी बासी रोटी खाने वाला सुदामा जब प्रभु के दरबार में गया, वहाँ भी प्रभु ने अपने भक्त के कच्चे चावलों को बड़े प्रेम से स्वीकार कर लिया। उसके बदले सुदामा को सभी कुछ मिल गया। साध संगत प्रेमी जन अपने सतगुरु के प्यार में संसार के बड़े से बड़े कष्ट भी सहन करने में नहीं घबराए। श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज जो उस समय के सतगुरु थे, उन्हें भी बहुत से कष्ट सहने पड़े।
महाराज ने इन कष्टों को भी प्रसन्नता से ईश्वर की कृपा समझकर ही सहार लिया, क्योंकि प्रेमी जन इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि उनका सतगुरु जो भी करता है, उन्हें ऊँचा करने के लिए करता है। भक्तों का सहायक केवल एक सतगुरु ही होता है तथा भक्त जन इसकी शरण में ही स्वयं को सुखी समझते हैं। राखहूँ राखन हार दयाला, नानक घर के गोले। अंत में सेवक जन अपने निराकार अकाल पुरुष के चरणों में यही कहकर चुप हो जाता है कि हे दाता, मैं तेरे द्वार का एक कुकर हूँ, आपने बड़ी कृपा की है, मुझे इस संत मंडल में अपने न्यारे भक्तों के साथ बिठा दिया है। साध संगत जी, प्रभु प्रेमी ही सतगुरु की शरण आकर अंग संग रमे हुए राम को जानकर उठते बैठते सोते जागते हर समय तू ही निरंकार का सुमिरन करते हैं। जैसे गुरबाणी में लिखा है, उठत बैठत सोवत धियाइये, मार्ग चलत हरे हरि गाइये। संतों की निशानी भी यही होती है। जिना सांस गिरास न बिसरे, हरिनामा मन मंतु, धनुषी से नानका पूरन होई संत। साध संगत जी, संसार में केवल आप पूर्ण संत हैं। मुझे आप जैसे उत्तम महापुरुष नौखंड पृथ्वी पर और कोई दिखाई नहीं देते, क्योंकि आपने संसार में आकर पूर्ण सदगुरु से मिलकर इस सर्वशक्तिमान सर्वकला समर्थ प्रभु को अपने अंग संग जान लिया है तथा हर समय इसी की याद में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आप जैसा भाग्यशाली इस संसार में और कोई नहीं। साध संगत जी, द निरंकार जी। रविवार इकतीस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन। एक घड़ी दिन सुमो कौ बहुत दिहारे, मनु ना रहे कैसे मिलौ पियारे। एक पलु दिन सुमो कौ कबहु न बिहावे, दर्शन की मनि आस घनेरी। कोई ऐसा संत मोको पिरही मिलावे। चारि पहर चहु जुगह समाने, रैण भई तब अंतु न जाने। पंचदूत मिली पिरहु बिछोड़ी, भ्रमि भ्रमि रोवई हाथ पिछोड़ी। जन नानक कौ हरि दरसु दिखाइया, आ तुम चीन परम सुख पाइया। आदि ग्रंथ तीन सौ चौहत्तर। शहंशाह जी ने फरमाया, साध संगत जी द निरंकार। साध संगत यहाँ वचन आया है, एक घड़ी दिन सुमो को बहुत दिहारे। वस्तुता जिनको यह प्यास लगी होती है, जिनके अंदर चाह होती है, उनके लिए इसी प्रकार होता है। जिस प्रकार किसी को प्यास लगी हो और उसे थोड़ी देर के लिए पानी ना मिले, उसे इस प्रकार होता है कि मैं प्यास से मर गया, मेरे प्राण निकल रहे हैं। इसी तरह साध संगत जिनको यह ईश्वरीय प्यास, इस प्रियतम के दर्शनों की प्यास लगी होती है, वे वाकई ही इसी प्रकार तड़पते हैं। यहाँ यह महापुरुष अपनी तड़पन बता रहा है, जिसके अंदर यह प्यास लगी थी कि कोई मुझे प्रभु के साथ मिला दे, जिससे मिलकर मैं शांत हो जाऊँ, मेरे हृदय में ठंडक पड़ जाए।
मन न रहे कैसे मिलऊ प्यारे। कहता है कि मेरा मन अब नहीं रहता, मैं किस प्रकार अपने प्यारे से मिलूं। साध संगत, वाकई जिस समय पंचम पातशाह श्री गुरु अर्जुन देव जी अपने गुरु से बिछड़े तथा उन्हें लाहौर भेजा गया, उस समय इसी प्रकार की तड़फन हुई। लिखा है, मेरा मन लोचे गुरु दर्शन ताई, बिलप करे चात्रिक की न्याई। त्रिखा न उतरई शांति न आवे, बिन दर्शन संत पियारे जीव। हऊ होली जीव घोली घुमाई, गुरु दर्शन संत पियारे जीव। मेरा हृदय बहुत व्याकुल हो रहा है, कौन सा समय होगा जब मैं प्रियतम से मिलूँगा। यहाँ भी यही बात कही है, एक पल दिनसु मोकौ कबौ न बिहावे। मुझसे तो अब एक पल भी व्यतीत नहीं हो किया जाता, अब तो मैं एक दिन भी बिना प्रभु के मिले नहीं बिता सकता, मैं बहुत व्याकुल हो रहा हूँ। दर्शन की मन आस घनेरी, कोई ऐसा संत मोको पिरहि मिलावे। मेरे मन में दर्शन की बहुत चाह है, दाता मुझे दर्शन दे। वाकई साध संगत, इन बातों से हमें पता लगता है कि भक्त किस प्रकार व्याकुल हो जाते हैं। अब साध संगत, जिस समय आप सब यहाँ बैठे हैं और ध्यान लगा हुआ है, इसी प्रकार साध संगत कल हम बम्बई में बैठे हुए थे और ध्यान लगा हुआ था और पूरा दिन ही लगा रहा। पाँच बजे के करीब मैंने कहा कि आप इसी प्रकार हाल कमरे में बैठे हो और मुझे छुट्टी दो और हवाई जहाज आने का कष्ट कम करना। पर साध संगत साढ़े छः बजे देखा कोई सौ आदमी हवाई अड्डे पर पहुँचे हुए थे। पता नहीं लगा कि वे किस प्रकार वहाँ पहुँचे, कोई टैक्सी पर और कोई किसी प्रकार। साध संगत, मैं देख रहा था कि इनका मन किस प्रकार व्याकुल हो रहा है। ये लोग यही चाहते हैं कि पास ही खड़े रहें और दर्शन ही करते रहें। पुरातन भक्त भी इसी प्रकार करते थे और यही बात कह रहे हैं। कल भी मैं सारा दिन यही व्याख्या करता रहा। ये लोग जो यहाँ बैठे हैं, इनके साथ मेरा पहरावा, खुराक, बोलचाल आदि नहीं मिलते, पर प्यार कितना करते हैं कि देख देख कर जीते हैं। साध संगत, एक दिन की बात है, संगत की समाप्ति के बाद दो चार महापुरुष जा रहे थे। वहाँ टिकट चेकर आ गया। सभी टिकटें मेरे पास ही थीं। उसने पूछा, यह टिकट किस किस की है? मैंने संकेत करके कहा, इनकी है। वह पूछने लगा कि इनसे तेरा क्या संबंध है? मैंने कहा कि ये मेरे बेटे और बेटियाँ हैं। यह सुनकर वह हैरान हो गया और कहने लगा कि ये तो सिंधी हैं और आप पंजाबी हैं।
ये तुम्हारे बच्चे किस प्रकार हो सकते हैं? हमें यह पता नहीं चलता कि यह मराठी है, पंजाबी है या सिंधी है। और यह सब कहते हैं, मेरा बाबा, मेरा सतगुरु। इसी को ही प्रेम कहते हैं। यही हृदय की प्रीति है। इसको वही देख सकता है जिसको आँखें मिली हैं। ये बाहर की आँखें केवल हिंदू, सिख, मुसलमान, ईसाई को देखती है। जिनको ये हृदय की आँखें मिली हैं, वह ईश्वरीय संसार, ईश्वरीय प्रेम और ईश्वरीय रंग तमाशे देखते हैं। यदि इनसे पूछें कि आप कौन हैं तो उत्तर मिलता है, हम रब्बी इंसान निरंकारी हैं। अब यदि हम बाहर के लोगों से पूछें तो वे कहते हैं, मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, सिख हूँ, ईसाई हूँ। परंतु यह कोई नहीं बताता कि मैं ईश्वर का बंदा हूँ और एक इंसान हूँ। ये निगाह केवल आपको मिली है। संसार तो पशु की तरह ज़िंदगी व्यतीत कर रहा है। यहाँ आवाज़ आई है कि मेरे मन में दर्शन की बहुत इच्छा है। जिनके मन में दर्शन की इच्छा होती है, वही कहते हैं कि जो सिर द्वितीया हरि मिले, ता भी सस्ता जान। इसी प्रकार जिन लोगों को प्रभु के दर्शनों की इच्छा होती है, दुनिया के लोगों ने उनको धोखा दिया और कहा कि हम आपको प्रभु से मिला देंगे, तन मन धन हमें अर्पण कर दो। ये बेचारे सब कुछ अर्पण करके जीवन भर पानी भरते रहे और बना कुछ भी नहीं। इस प्रकार संसार में धोखा हो रहा है। हमारे बड़े ऊँचे भाग्य हैं कि हमें सत्य की समझ आई है। परमात्मा हमारे साथ है। या तन मन धन का अभिमान नहीं करना, परंतु इसे परमात्मा की दी हुई दात समझकर समय व्यतीत करना है। साध संगत, अब तो प्रण भी यही लिया जाता है कि तन मन धन परमात्मा का है और परमात्मा का ही मानना है। यह सब कुछ परमात्मा का दिया है, परमात्मा की अमानत है, परमात्मा जिस समय चाहे ले सकता है। हर समय यही कहना है कि हे परमात्मा, हे ईश्वर, यह सब कुछ तेरा है। जैसे कहा है, कबीर मेरा मुझ मही कछु नहीं, जो कुछ है सो तेरा। तेरा तुझको सौंपते क्या लागे मेरा। दुनिया के लोग यदि समझ जाएँ कि यह तन मन धन वास्तव में परमात्मा का है, तथा जो दुनिया के गुरु यह कहते हैं कि यह हमें दे दो, भला उनको क्यों दे दें? हम यह तो मान लेंगे कि यह निरंकार का है तथा जिस वक्त चाहे ले सकता है, पर इन गुरुओं को अपने हाथ से क्यों दे दें? लेकिन दुनिया के लोगों को कहा जाता है कि तनु मन धन सब सौंपी गुरु, कौ हुक्म मनिए पाइए। यह लिखा हुआ तो है, पर पहले गुरु की पहचान कर ले कि ऐसा गुरु मिला भी है जिसके अंदर लोभ ना हो, क्रोध ना हो, लालच ना हो। अपने अंदर झाँक कर देखो कि आपका कल्याण किया है या नहीं।
कहीं किसी भ्रम में पड़कर तन मन धन तो नहीं लुटा रहे। साध संगत जिनकी आँखें खुली रहती हैं, वे अच्छी तरह देख सकते हैं। अब तो साध संगत जिस समय इन महाजनों के ऊँचे ऊँचे वचन सुनता हूँ तो मैं यही सोचता हूँ कि अब तो अंधेरा गया, अब अंधेरा नहीं ठहर सकता, क्योंकि वचन बहुत ऊँचा जा चुका है। पिछले महापुरुषों ने तो फिर भी कुछ संकोच किया है। इस समय के लोग बिल्कुल नहीं डर रहे तथा सत्य सत्य कह रहे हैं। वैसे देखें तो बहुत ही गरीब हैं। जिस प्रकार नामदेव, धन्ना जाट, कबीर जुलाहा आदि हुए, परंतु जिस समय उनके बोल देखें तो बहुत ऊँचा वचन होता है। दुनिया के बड़े बड़े साइंसदानों को भी मात कर जाते हैं तथा दुनिया को दावे से कहते हैं कि आओ, क्यों भुलावे में पड़े हो, सतगुरु की शरण में आ जाओ और सुख प्राप्त करो। यही बात हम कह रहे हैं कि मुझे दर्शनों की प्यास है, मुझे पति परमात्मा मिला दो। कोई ऐसा संत पूर्ण सतगुरु मिल जाए जिससे मैं सुखी हो जाऊँ। साध संगत जी, संत वही होता है जो सतगुरु को मिला दे और गुरु वही होता है जो पूर्ण परमात्मा से मिला दे। आगे कहते हैं, चारि पहर चहु जुगह समाने, रैण भई तब अंत न जाने। ये जो चार पहाड़ गुजरते हैं, मेरे लिए ये चार युगों के समान हैं तथा जिस समय रात पड़ जाती है फिर वह व्यतीत होने में नहीं आती। रात्रि अज्ञानता को कहते हैं। जिस समय अज्ञानता छा जाती है, पंचदूत मिल पिरहु बिछोड़ी। इन पाँच दूतों ने मुझे पति परमात्मा से अलग किया हुआ है। ये पाँच दूत पाँच विषय हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, गंध, रस। या सीधा इस तरह से कह दें कि धरती, पानी, अग्नि, हवा और आकाश, इन पाँच तत्वों ने अपने प्रियतम से अलग किया है। यह पुतला भुलावे में आकर यह मान बैठा है कि मैं शरीर हूँ। वास्तव में हम यह शरीर नहीं, हम तो मकान में रहने वाले हैं, मकान नहीं। हम मकान छोड़कर चले जाते हैं, पीछे से चाहे मकान टूट जाए, हमें मकान से क्या, हम तो उसमें से निकल जाते हैं। इसी प्रकार यह शरीर भी मकान है तथा इस मकान में आत्मा रह रही है। जिस समय इस शरीर में से आत्मा निकल जाती है तो इस शरीर को कोई जलाए या जो मर्जी हो करे, इसे कोई दुख नहीं पहुंचता। हमें इन पाँच तत्वों का भुलावा पड़ गया है। हम तो सदैव काल जिंदा रहने वाले हैं। अगर इसने परमात्मा की पहचान कर ली तो यह आत्मा अटल अविनाशी हो गई। अगर पहचान नहीं की तो चौरासी में भटकती रहेगी। जिस प्रकार एक बार एक साहूकार जो काफ़ी समय से पैसे लेने देने का काम करता था, उससे किसी आदमी ने पाँच सौ रुपये उधार लिए। पहले भी कई बार वह पैसा उधार लेता रहता तथा साहूकार ने शाम को हिसाब लिखने के समय बजाय उसके नाम पर लिखने के उसके नाम जमा कर दिए। इस प्रकार उसके हिसाब में एक हजार का फर्क पड़ गया। कुछ समय तो वह कागज पर हिसाब करता रहा, परंतु इसका पता ना लगा। जिस समय नगद गिनती की तो उसमें एक हजार रुपये कम निकले। बहुत सोचा, कि एक हज़ार रुपये कहाँ गए, चाबी तो मेरे पास ही रहती है। इससे वह अपने घर वालों तथा नौकरों पर संदेह करने लगा, परंतु कुछ पता न लग सका। किताबी हिसाब तो ठीक था, लेकिन कैश में कम था। इतने में कोई बुद्धिमान व्यक्ति उससे मिला। उसने कहा कि एक एक करके इसकी जांच करें कि कौन ले गया और कौन जमा कर गया है। इसी प्रकार किया गया। जिनसे लेने थे उनसे एक एक करके पूछा तो उन्होंने कहा, वाकई हमने देने हैं। इसी प्रकार लेने वालों से पूछा। जिस समय उस व्यक्ति से पूछा कि आपने पाँच सौ रुपये लेना है तो जवाब मिला कि मैंने तो देना है, लेना नहीं। अमुक तारीख को मैं ले गया था और मैंने अपनी किताब में भी आपका जमा किया हुआ है। जिस समय साहूकार से पूछा तो उसने कहा कि यह तो पाँच सौ रुपये ले गया था। इस पर उस बुद्धिमान पुरुष ने कहा कि यही भुलावा पड़ा हुआ है, जिस कारण यह हजार रुपये का अंतर पड़ रहा है। अतः जिस समय भ्रम दूर हो गया तो उसे तसल्ली आ गई और साहूकार ने उस व्यक्ति का धन्यवाद किया। इसी प्रकार हमें भ्रम पड़ा हुआ है कि यह पांच तत्व ही हम हैं, लेकिन साध संगत यह भ्रम है। आप तो आत्मा हैं, आपको शस्त्र काट नहीं सकता, अग्नि जला नहीं सकती, पानी बहा नहीं सकता, कभी कुछ भी नहीं होता, क्योंकि जिस प्रकार निराकार को कुछ नहीं हो सकता, इसी प्रकार आत्मा का भी कुछ नहीं होता, क्योंकि आत्मा परमात्मा का अंश है। दुख केवल भ्रम के कारण ही होता है। भ्रमि भ्रमि रोवे हाथ पछोड़ी। बुलावे में आई हुई आत्मा हाथ मसल मसल कर रो रही है। जन नानक कौ हरि दरस दिखाइया, आत्म चीन परम सुख पाइया। मुझे निरंकार प्रभु के दर्शन हो गए हैं, मेरा भ्रम दूर हो गया है, मैंने आत्मा को जान लिया है तथा परम पद को प्राप्त कर लिया है। साध संगत वाकई इस आत्मा ने परमात्मा को जानना है। ना तो आत्मा इन आँखों से नजर आ सकती है तथा ना ही परमात्मा। जीवात्मा विचार शक्ति को कहते हैं। आपकी इस विचार शक्ति ने ही परमात्मा को जानना है। इस प्रकार जिन्होंने परम पद को प्राप्त कर लिया है वे यह आवाज़ दे रहे हैं। साध संगत आप भी अपने अंदर झांक कर देखें कि झूठ तो नहीं कह रहे। साध संगत यहाँ तो मैं हर समय कहता हूँ, इसीलिए संगत को सुनने का इतना चाव नहीं होता, परंतु बाहर जाने का समय मिलता है तो गिनती के दिन मिलते हैं। वहाँ पता लगता है कि संगत में कितनी तड़फन होती है। वहाँ हैरान होते हैं कि एक एक आदमी ऐसे ऐसे वचन बोलता है कि सुनकर हैरान रह जाते हैं। हे सच्चे पातशाह, हे गरीब निवाज, यह तेरी ही लीला है। सात संगत जी, धन निरंकार जी। रविवार 28 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन। बड़ भागी ते जन जग माही, सदा सदा हरि के गुण गाही। राम नाम जो करहि विचार, से धनवंत गनी संसार। मन तन मुख बोलहि हर मुखी, सदा सदा जानहु ते सुखी। एकहु एक एक पछाने, इत उत की ओहु सोझी जाने। नाम संग जिसका मनु मानिया, नानक तिनहि निरंजन जानिया। आदि ग्रंथ दो सौ इक्यासी। शहनशाह जी ने फरमाया, सात संगत जी धय निरंकार जी, बड़ भागी ते जन जग माही। वे जन इस संसार में बड़े भाग्यवान हैं, जो आप जैसे गुरुमुख तथा संत जन हैं। साध संगत, आप अपने अंदर झाँक कर देखें कि वाकई यदि आप सच्चे हैं, परमात्मा को मानने वाले हैं, एक निराकार प्रभु का ध्यान करने वाले हैं, तो फिर आपसे ऊपर कोई नहीं। सदा सदा हरि के गुण गाही, जो सदैव हरि के गुण गाते हैं, ग्रंथों के नहीं, जो गुरु पीर हो चुके हैं उनके नहीं, बल्कि हरि निरंकार अकाल पुरुष के गुण गाते हैं, वही भाग्यवान हैं। यदि किसी से पूछें कि तू किसको मानता है, तो कोई कहेगा मैं विष्णु भगवान को, कोई मोहम्मद को, कोई हनुमान को, तथा कोई कहेगा मैं भैरव को मानता हूँ। भैरव के सिवाय किसी और को नहीं मानता। परंतु यह कोई नहीं कहेगा कि मैं एक निराकार परमात्मा को मानता हूँ। ग्रंथों में तो इसी प्रकार लिखा है, दूजा काहे सिमरिए, जो जमे ते मर जाए, एको सिमरहु नानका, जो जल थल रहिया समाए। बाबा जी ने तो लिखा है, बारिया न जावा एक बार, जो तुध भावे साई भली कार, तू सदा सलामत निराकार। वे स्वयं भी एक ईश्वर के उपासक थे तथा संसार को भी एक का ही उपदेश दिया, इसका प्यार प्राप्त किया। सत्य बात कही कि परमात्मा से मिलो, यदि एक आपके साथ है तथा यही आपकी आगे भी सहायता करेगा, बाकी सब कुछ यहीं रह जाएगा। धरती यहीं रह जाएगी, पानी यहीं रह जाएगा, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य, चाँद, तारे सब यहीं रह जाएँगे। ग्रंथ, वेद, पुराण, माता पिता, भाई बहन सब यहाँ पर ही रह जाएँगे। साथ केवल यही एक निरंकार ही रहेगा। राम नाम जो करहि विचार, से धनवंत गनी संसार। साध संगत जिन्होंने यह विचार कर लिया, इस बात को समझ लिया कि यह राम है तथा यह नाम, इस धरती पर वे ही धन वाले हैं। नाम धन जिस जन के पल्ले, से ही सच्चे साह। उनका संसार में आना सफल है। मन तन मुख बोलहि हरिमुखी, तन करके मन करके हरि निराकार प्रभु का सुमिरन करते हैं। कानों से ये वचन सुन रहे हैं, सदा सदा जानहु ते सुखी।
वे सदैव काल के लिए सुखी हो गए हैं। वाकई साध संगत, अब अपने हृदय में झाँक कर देखो कि कितने सुखी हो गए हो। तीर्थों पर जाना, जप करना, ठंडे पानी से सुबह उठकर स्नान करना, चाहे शरीर कांपता रहे, ऊपर से पाठ इत्यादि पर बल देना, परंतु हृदय से ईर्षा का ना जाना। साध संगत, मैं तो यही माँगता था कि सच्चे पातशाह, यह कल्पना कब समाप्त हो। पूजा भी बहुत करता हूँ, दस बंध भी निकालता हूँ, प्रण भी पूरे करता हूँ, परंतु फिर भी ईर्षा नहीं जाती। अतः साध संगत सच्चे पातशाह ने विनती सुन ली, क्योंकि यह तो साथ ही था, पास ही सुन रहा था। यही अरदास करता था कि से प्यारे मेल जिना बिलियाँ तेरा नाम चित्त आवे। परंतु ध्यान प्यारों की ओर नहीं होता था, केवल मुँह से मांगते ही थे। ध्यान तो यही होता था कि गुरुद्वारा जाने से मिल जाएगा, गुरबाणी पढ़ने से उन प्यारों से मेल हो जाएगा। वे प्यारे कौन से? आप जैसे महात्मा परमात्मा को जानने वाले संतजन या इनकी संगत में से ही मिलता है। इसीलिए लिखा भी इस प्रकार ही है, मेरे माधव जी सत्य संगत मिले सो तरिया। जो सच्ची संगत से मिला है उसका बेड़ा पार हो गया। अतः वाकई साध संगत स्थान स्थान पर संगत ही लिखी है। साध संगत बड़भागी पाइए, आगे इस प्रकार लिखा है, सदा सदा जानहु ते सुखी। और ये अवतार गुरु पीर पैगंबर के साथ जो हो चुके हैं या इस समय मौजूद हैं, उनके साथ प्यार करने से ये सुखी नहीं हो सकते जब तक जीव ईश्वर का ध्यान ना करे तथा परमात्मा को ना जाने। एकहु एक एक पछाने। एको एक एक का अभिप्राय यहाँ खोल दिया है कि एक निरंकार ही है, बहुत से ना बना लो। मुसलमानों ने अपना, हिंदुओं ने अपना अलग अलग धर्म आश्रम बना लिया है, परंतु यह जो महापुरुष कह रहे हैं इसको नहीं समझा। कहा है, इकस कहूँ तू आइया पछाड़हु भी एक कर। इस एक को पहचानने के लिए ही तुझे जन्म मिला है, तो तूने पहचान भी एक की ही करनी है। इसी को राम, इसी को परमात्मा, गाड अल्लाह कहा है। जिस प्रकार पानी को वाटर, जल, नीर, आब तथा पानी इत्यादि कहा जाता है, परंतु वस्तु एक ही है। जिसने पानी को जान लिया उसे यहाँ वहाँ की समझ आ जाती है, क्योंकि प्यास तो पानी के साथ बुझती है। जिस प्रकार हमने कोई विद्या ना पढ़ी हो तो उस विद्या की ओर से हम बिल्कुल अंधे होते हैं। बेशक हमारे पास लिखी हुई पुस्तक पड़ी रहे, लेकिन हम उस विद्या को नहीं जानते। इसी प्रकार साध संगत यह भी एक विद्या है। जिस समय तक हम परमात्मा को नहीं जानते, अज्ञानता में अंधे हैं। जिस समय जान लेते हैं उस समय ज्ञानी हो जाते हैं। या विद्या हमने पढ़ ली या ब्रह्म ज्ञान हमने जान लिया। नाम संग जिसका मनु मानिया, जिसका मन इस निरंकार को मान गया, जिसके हृदय में यह विश्वास हो गया कि यही निरंकार है जो कुछ मुझे बताया गया है, साध संगत या बसता तो किसी किसी के हृदय में है, नहीं तो यह आम दुनिया वाले यह कहने लग जाते हैं कि यह क्या, हमें तो कुछ समझ नहीं आई। कई लोग कहते हैं कि बात तो कुछ ये ठीक ही कहते हैं, परंतु रिझाना आसान तो नहीं है, यह किस प्रकार प्रसन्न हो। साध संगत लोगों को ऐसे ही भ्रम हो जाते हैं। यह निराकार माँगता कुछ भी नहीं, केवल प्रीत माँगता। बेड़ी प्रीत मजूरी मांगे जो को छान छवावे हो। या लेता कुछ नहीं, केवल एक बार जब हम हृदय से कहते हैं कि हे निराकार, मैं तेरी शरण हूँ, मुझे बख्श ले, बस उसी समय क्षमा कर देता है। इसीलिए इसको दयालु, कृपालु, राजक, पालक कहा है। या किसी प्रकार की देर नहीं करता। नानक तिनहि निरंजन जानिया। यही एक निरंकार निरंजन है जो जन्म नहीं लेता, मरता नहीं, आता नहीं, जाता नहीं, सदैव एक रस रहता है। जिसने इसको जान लिया, समझ लिया कि यह एक रस रहने वाला है, उसका संसार में आना सफल है। साध संगत, अभी मैंने एक दृष्टांत दिया कि कल ही मुझे एक महापुरुष ने एक बात बताई तथा कहने लगे कि गुरुद्वारे में एक व्यक्ति आया है और उसने कहा कि मैं एक नियम करता हूँ तथा उसके बाद चाय पानी आदि पीता हूँ। उन्होंने कहा कि आप अपना नियम पूरा कर लीजिए। जिस समय वह अपना नियम करने लगा तो उसने सिर नीचे कर लिया और पैर ऊपर करके खड़ा हो गया। कई लोग तो यह देखकर कहने लगे कि इसको इतना बहुत अनुभव है, वाकई उसको बहुत अभ्यास है। तथा कई लोगों ने कहा, यह अजीब बात है कि गुरुद्वारे में ही इसने गुरु साहब से पैर ऊँचे कर लिए हैं, इसने गुरु साहब की बेअदबी की है। तथा उस समय उन दो किस्म के लोगों का आपस में कुछ शोर सा मच गया कि इसने तो गुरु साहब की बेइज्जती कर दी। जिसने यह सब देखा उसने हमारे एक महापुरुष ईश्वर भक्त के सामने इसका उल्लेख किया तथा कहने लगा कि महाराज, आजकल तो दुनिया में बहुत ऐसे व्यक्ति हो गए हैं। कल ही गुरु साहब का प्रकाश हुआ था कि एक व्यक्ति सिर नीचे तथा पैर ऊपर करके कहने लगा कि मैं अभ्यास करने लगा हूँ। गुरु साहब से पाँव ऊँचे कर लिए। उन्होंने कहा, कौन से गुरु साहब से? उसने उत्तर दिया, गुरु ग्रंथ साहब से। तो उन्होंने कहा कि गुरु साहब से कुछ ना कुछ तो सदा ऊँचा रहता ही है, क्योंकि सिर तो हर समय चाहे खड़े हो जाएँ या बैठे रहें, ऊँचा ही रहता है। वह कहने लगा कि यह आप किस प्रकार की बातें कर रहे हैं? वह कहने लगा कि पैर नहीं तो यह छत गुरु साहब से ऊँची हो गई, छत तो गुरु साहब से ऊँची नहीं होनी चाहिए। तो उसने कहा कि महाराज, छत तो ऊँची होती ही है। तो उन्होंने फिर कहा कि छत नहीं तो यह पंखा गुरु साहब से ऊँचा है, या तो ऊपर ही चलता है, या ऊँचा नहीं होना चाहिए, इसको बंद करो। तो वह कहने लगा कि आप किस प्रकार की बातें हैं, आप तो और की और ही बातें करते हैं। तो ब्रह्मज्ञानी ने कहा कि भले आदमी, हमें तो वह गुरु चाहिए जिससे ऊपर कोई हो ही ना सके, ना पैर ना सिर। वाकई सात संगत, आप अपने गुरु अकाल पुरख निरंकार की ओर देखो, क्या कभी आपका गुरु नीचे रह जाता है? अति ऊंचा ताका दरबारा, अंत नाही किछु पारा वारा। वहाँ ना किसी के पैर पहुँचते हैं ना सिर, या तो सबसे ऊंचा है, इतना ऊंचा कि जिससे ऊंचा और है ही कोई नहीं, तो चरण किस प्रकार ऊंचे जाएंगे। वाकई साध संगत, बाबा जी ने हमें ऐसी आवाज़ दी है कि आदि अंत एका अवतारा, सोई गुरु समझियो हमारा, नमस्कार तिसही को हमारी, सगल प्रजा जिन आप संवारी। यह सारी प्रजा जिसने बनाई है, यह मेरा गुरु है। इसी को भगवान, निरंकार, राम, खुदा, गॉड कहते हैं। हमारे गुरु को कोई नहीं पहुंच सकता, हमें ऐसा ही बनाना चाहिए। या छोटे छोटे गुरु क्या बनाने, जिनको पाँव का भी खतरा हो गया और सिर का भी, सबसे छोटे हो गए। दुनिया में कितनी अज्ञानता फैल चुकी है। हम पर भी इस प्रकार के हजारों सवाल होते हैं कि देखो जी, गुरबाणी को नीचे रखता है तथा आप ऊपर बैठता है। पर साध संगत या इसी तरह होता है, क्योंकि पढ़ने वाली पुस्तक नीचे ही रहेगी तभी पढ़ी जा सकेगी। पर साध संगत, अज्ञानता फैल चुकी है कि जो बात बताने वाले ने सत्य कही है उसकी तो कोई कदर नहीं तथा झूठे भुलावे में दुनिया पड़ी हुई है। मानना तो हमने ऐसे अकाल पुरख को है जिससे ऊंचा कोई हो ही नहीं सकता। ये वेद, कुरान, ग्रंथ, गीता आदि जितने भी हैं, ये गुरु को बताने वाले हैं कि निरंकार को गुरु मानो। यहाँ भी बुजुर्गों ने कहा है कि शरीर को नहीं, शब्द को गुरु मानना है। शब्द गुरु सुरत धुन चेला, शब्द भी नीचा नहीं होता। सचहु ओरे सबको ऊपर सचु आचार। शब्द का आकार कोई नहीं और हम कहने लग जाएं कि नीचे आ गया है। जिस प्रकार यदि गुरु को जेल में डाल दें तो उसका शब्द निरंकार तो जेल में नहीं आएगा। तथा वाकई साध संगत या अंग संग अकाल पुरख निरंकार जो हर समय हमारे साथ है, यही हमारा गुरु है, जिसके संबंध में लिखा है, गुरु मेरे संग सदा है नाले, सिमर सिमर तिसु सदा समाले। साध संगत, आप जैसे ब्रह्मज्ञानी महापुरुष ही गुरु को जानते हैं। हमने तो ईश्वर के भक्त बनना है। जिस प्रकार लिखा है, एको जप एको सालहि, एक सिमर एको मन माही, एकस के गुण गाऊ अनंत, मन तन जापि एक भगवंत, एकहु एक एक हर वापी, पूरन पूरी रहो प्रभु व्यापी, अनिक विस्तार एक ते भय, एक आराधि पराछत गए, मन तन अंतर एक प्रभु राता, गुर प्रसाद नानक इक जाता। यही बात महात्मा कहते हैं, दूजा काहे सिमरिए, जो जम्मे ते मर जाए, एको सिमरहु नानका, जो जल थल रहिया समाए। साध संगत जी, आज संसार में अंधेरा छाया हुआ है। हर कोई जात मजहब वर्ण में फंस कर कहता है कि हम बड़े हैं। सबके हृदय में अभिमान बस चुका है। आओ साध संगत, आप जैसे महापुरुष संत महात्मा ही जगत की रक्षा करते हैं। आप बचाएं तो संसार बच सकता है, वरना संसार अज्ञानता के कुएं में गिर पड़ता है। आदि से ही संत भक्त जन ही जगत की रक्षा करते आए हैं। यदि आप लोग भी यही आवाज़ देते जाएंगे, प्रत्येक व्यक्ति का भला सोचेंगे, तो संसार में जो अंधेरा फैल चुका है दूर हो सकेगा। पर जिस समय संगत की ओर ध्यान देता हूँ, उस समय कहता हूँ कि जिस प्रकार कोई व्यक्ति अपनी सेना की ओर देखे, जो कि हर समय लड़ने मरने के लिए तैयार खड़ी हो, तथा एक एक व्यक्ति के नियंत्रण में सौ सौ तथा हजार हजार व्यक्ति हों, उस समय ध्यान आ जाता है कि अब इसे कौन जीत सकता है। वाकई साध संगत, जिस समय मैं देखता हूँ कि स्थान स्थान पर, अर्थात शहर तो शहर, गांव में भी संगतें स्थापित हो चुकी हैं, तो कहता हूँ कि कलयुग की क्या ताकत कि इसको दबा ले। एक सिख भी कम नहीं, परंतु यहाँ तो बेअंत हैं, सैकड़ों तथा हजारों स्थान स्थान पर नजर आते हैं। अब हमें क्या डर? साध संगत, वह डर क्या है कि यह संसार जो अंधे कुएं में गिर जाता है, यदि आपने इसे बचा लिया तो आप परोपकारी गुरुमुख हैं, क्योंकि संत अपना भला नहीं दूसरों का भला चाहते हैं। दूसरों का भला यह है कि संसार अज्ञानता के अंधे कुएं में गिरा हुआ दुख पा रहा है, उसे सुखी करना है। साध संगत, ग्रंथों वाणियों में यही कुछ लिखा है तथा पुरातन भक्तों ने भी यही काम किया है। इस वक्त के संतों ने भी यही कुछ करना है तथा आगे आने वाले संतों ने भी यही करना है। संतों का और कोई काम नहीं होता। अपने ईश्वर को आप जानते हैं तथा दूसरों को इसका ज्ञान कराते हैं कि यह निराकार है, इसके साथ जुड़ो। सात संगत जी, धन निरंकार जी।